अध्याय 18. मुद्रा एवं साख मुद्रा का बदलता स्वरूप हमारे दैनिक जीवन में हमें रुपियों और पैसों की आवशक्ता होती है इनसे हम लेन देन करते हैं जहां हम इन रुपियों से आवशक्ता की अधिकांश वस्तुईं और सेवाएं खरीदते हैं वहीं हम लोगों को उनकी दी गई वस्तुऊं और सेवाओं के बदले में भुकतान भी करते हैं यही रुपे पैसे मुद्रा है इस प्रकार मुद्रा हमारे सभी वित्तिय लेन देन को सुगम बनाने वाला माध्यम है मुद्रा का स्वरूप बदलता रहा है हमने इतिहास के अध्यायों में लेन देन के लिए धातों के उप्योग के बारे में पढ़ा है धातों को सुरक्षित रखना अपने आप में एक कठिन कारे था एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने में हमेशा चोरी का भै बना रहता था व्यापार के लिए हर बार तॉलने की सुगम व्यवस्था नहीं थी बाद में कुछ समस्याओं का समाधान सिक्कों के चलन से हुआ सिक्कों में तॉल निश्चित होती थी और उनको प्रमाणिक करने के पीछे राजाओं के प्रतिष्ठा और पहचान होती थी धातू के सिक्कों के रूप में मुद्रा का प्रचलन व्यापक हो गया सिक्कों के रूप में मुद्रा के चलने पर इसमें सरलता के साथ कुछ खामिया भी सामने आने लगी थी सिकों की शुद्धता की जाज करने पर हर जाज में इसे खुरचने, छीलने और इनके भार में कमी के कारण व्यापारीगण इनके शुद्धता और भार पर संदे करने लगे कुछ लोगों ने सिकों में मिलावटी धातुओं का भी इस्तेमाल करना प्रारम कर दिया इन सभी परिस्थितियों से बचने के लिए सिक्कों के निर्मान वा आकार में सुरक्षात्मक उपाय किये जाने लगी जैसे सिक्कों की बाहरी गोलाई की परतें मोटी की जाने लगी व्यपार के बढ़ने के साथ साथ कुछ नई समस्याएं आने लगी सामान खरीदने के लिए उनी सिक्कों की जरूरत होती जो उस छेतर में स्विकारे हों और चलते हों हर छेतर में अलग-अलग सिक्के चलते थे वैपारियों की लेन देन के लिए एक तरह के सिक्को को दूसरे में बदलने की जरूरत होने लगी इस तरह एक को दूसरे में बदलना अपने आप में एक कारोबार बन गया भारत में वैपारियों ने इस समस्या का एक हल निकाला इससे उन्हें हर बार सिक्को के ढेर एक जगह से दूसरी जगह नहीं ले जाने पड़ते जिस शहर में उन्हें चीजें खरीदनी होती वे उस जगह के लिए एक हुंडी लिखवा लेते श्री गणशाय नमह भाई अमरित राम देहली को कपूर्थला से मिरजा मल मंगनी राम का जैगोपाल मालूम होए आगे आपको आज दिन रुपे 4,000, 4,000 रुपया की एक हुंडी लिखी जाती है हुंडी रखने वालो दिवान शेर अली को हुंडी को रुपयों देहली में चलने वाले रुपयों में आदा करजो लिखी मिती चैत्र सुधी 5,000, 8,195 दस्तखत मंगनी राम इस उदाहरण में कपूर्थला के दिवान शेर अली को दिल्ली जाना था मिर्जा मल मंगनी राम जो पैसो का कारोबार करते थे उनकी एक गद्दी ओफिस दिल्ली में भी थी दिवान शेर अली ने कपूर्थला में मिर्जा मल मंगनी राम के यहां 4,000 रुपय जमा किये मिर्जामल ने दिल्ली में अपनी मुनीम को पत्र लिखा कि वे दिल्ली में दिवान शेर अली को वहाँ चलने वाले पैसों में 4,000 रुपए अदा करें दिल्ली में रुपए लेकर उन्होंने अपनी खरीदारी कर ली